बॉलिवुड एक्टर इर्फान खान के निधन के बाद आज यानिती सप्रायल को बॉलिवुड इंडस्ट्री एक और बुरी खबर के साथ यानिकी रिशी कपूर के निधन के साथ हाई पूरा देश इस जोका देने वाली खबर से सकते में हैं सतर के दशक के शांदार आक्टर रिशी कपूर दुनिया छोड़ कर चले गए हैं सितंबर में कैंसर जैसे बिमारी का इलाज करा कर कि रिशी कपूर ने जब देश बापसी की तब हर किसी को लग रहा था कि अब वो ठीक है लेकिन लोग डाउन ने पुरा खेल विगार दिया रिशी कपूर का वो सपना क्या था चलिए आगे बताते हैं बेटर रनबीर कपूर की शादी देखने का सपना रह गया अधूरा दरसल रिशी कपूर चाहते थे कि उनके रहते उनके बेटे रनबीर कपूर की शादी हो जाए कई बार ये खबरे आई कि रनबीर की शादी की तारीखे निकलने वाली है लेकिन ब्रमास्तर की शुटिंग के चलते रनबीर की शादी की डेट आगे बढ़ती रही और फिर कोरोना संकट के चलते देश पर में लोगडाउन हो गया मेरा रिपोर्ट की मानी तो रिशी कपूर ने अपने होने वाली बहू आलिया भट से कई बार मुलाकात की साथ में डिनार किया बस बेटे का घोडी चड़ना और आलिया को दुलहन के जोड़े में देखना रह गया रिशी कपूर ने अपने एक इंट्रव्यू में एक बार कहा था कि बेटी की शारी देखना बागी रह गया पितार इशी कपूर का ये सब नाप पूरा ना हो पाने का मलाल यकीनन रनवीर कपूर को भी हुगा अगर आपको ये रिपोर्ट पसंद आई तो सिलाई को शेयर करें साथ ये पने व्यूज आमें कमेंट करके जरूर बताएं प्रस्क्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लेटिस और इंट्रस्टिंग न्यूस के लिए